जोहार। ourbhihainrahein में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मेघा भारती। अगर योग की बात करें तो भारत में काफ़ी प्राचीन काल से ही योग काफ़ी फेमस रहा है। भारत ने ही विश्व स्तर पर yoga को इंट्रोड्यूस कराया है, मगर एज अ profession बात करें तो yoga के बारे में लोगों को ज़्यादा मालूम नहीं है। इसीलिए हमारा जो ये कार्यक्रम है ourbhihainrahein, इसके ज़रिए हम ऐसे कई सारे ऑप्शंस आपके सामने लेकर आते हैं ताकि आपको समझ आ सके कि आप किस क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं। इसी विषय में आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है doctor Parnita Singh, vice chairperson of Indian Yoga Association Jharkhand chapter और साथ ही guest faculty school of yoga Ranchi university. सबसे पहले मैं आपका स्वागत करना चाहती हूँ इस कार्यक्रम में, और हमें योग के बारे में कुछ बताइए कि एज अ course इसके बारे में क्या कुछ पढ़ना होता है।
नमस्कार। दर्शकों को नमस्कार, जुहार। सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि हमारे देश में कहाँ-कहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे योग की पढ़ाई हो रही है, शिक्षा दी जा रही है। तो सबसे पहले देव संस्कृति उत्तराखंड, वहाँ वहाँ ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएट दोनों क्लासेस होती हैं।
जी।
फिर उत्तराखंड में संस्कृत विश्वविद्यालय है और हिमाचल में भी है, और फिर एस व्यासा बंगलुरु कर्नाटक, वहाँ भी इसकी पढ़ाई होती है।
जी।
और आसाम साइड, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, यहाँ तक कि झारखंड में रांची में
जी। जी।
school of yoga Ranchi university में है, और साथ में उसके सामने ही श्यामा प्रसाद यूनिवर्सिटी, उसमें भी योग की कक्षाएं होती हैं, पढ़ाई होती है, विधिवत बीएससी और एमए की पढ़ाई हो रही है।
जी।
उसके अलावा सरला बिरला यूनिवर्सिटी है, वहाँ भी योग की पढ़ाई हो रही है। तो शहर में ही काफ़ी योग के यूनिवर्सिटीज़ में योग की पढ़ाई हो रही है और स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं पास होके।
जी। जी।
इनफैक्ट रांची यूनिवर्सिटी में तो चार बैचेस निकल गए, निकल चुके हैं।
तो अ, अगर बच्चों को इस course को पढ़ना होता है तो क्या सारे सब्जेक्ट्स होते हैं या उन्हें पढ़ाया क्या जाता है इस course में?
हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है आपका। एक्चुअली जो बीएससी में पढ़ाते हैं, जैसे school of yoga Ranchi university में, तो बीएससी में तीन साल का course होता है और छः छः महीने का सेमेस्टर होता है।
जी। जी। जी।
तो हर सेमेस्टर में कभी किसी पार्ट में, जैसे कि बेसिक कंसेप्ट ऑफ योग, जिसमें हम लोग वेद, उपनिषद या और भी जो ग्रंथ हैं योग से, उससे संबंधित जानकारियाँ देते हैं।
जी। जी।
उसके बाद इसके जो साइकोलो साइकोलॉजिकल पक्ष हैं, ह्यूमन मस्तिष्क का या ब्रेन का या पर्सनालिटी का, उसको भी हम लोग पढ़ाते हैं, वो भी सिलेबस में रहते हैं।
जी। जी। जी।
प्लस ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी, ताकि जब आप अभ्यास करते हैं तो उसका कैसा प्रभाव शरीर पे पड़ता है, ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा नेचुरोपैथ भी है, थोड़ा बहुत आयुर्वेद भी है, और इस सब तरह से सिलेबस को बनाया गया। फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में ही हम उन सारे सब्जेक्ट को थोड़ा सा विस्तार में पढ़ा के course को कंप्लीट करते हैं।
जी।
जो आगे एकेडमिक में जाना चाहते हैं वो उसी में पीएचडी करते हैं। जो आगे नहीं पढ़ना चाहते हैं मास्टर डिग्री के बाद वो अपने थेरापेटिक अप्रोच में चले आते हैं, उसी से ट्रीटमेंट करते हैं, कहीं अपना सेंटर खोलते हैं या किसी ऑर्गेनाइजेशन से अटैच होके वहाँ कराते हैं। और
जी, तो आपने नेचुरोपैथ का मेंशन किया था अभी, तो वो क्या होता है? उसमें क्या कुछ पढ़ाया जाता है?
जस्ट कि कैसे ये जैसे कि योग के द्वारा हम शरीर को स्वस्थ रखते हैं, तो नेचुरोपैथ के द्वारा भी हम क्लिनजिंग का काम करते हैं और कैसे प्रकृति से अपने आप को जोड़ के हम स्वस्थ रख सकते हैं।
जी।
एक दूसरे के पूरक के रूप में ये सारे चीज़ें काम करती हैं।
अच्छा, इंटरकनेक्टेड।
जैसे हाँ, कनेक्टेड हैं। जैसे योग में हम आसन करते हैं, प्राणायाम करते हैं, ध्यान करते हैं, षट क्रियाज हैं। नेचुरोपैथ में भी ऐसी क्रियाएं हैं जिसके द्वारा हम बॉडी को शुद्ध करते हैं और शुद्ध बॉडी में अच्छा माइंड भी रहेगा, मन भी अच्छा रहेगा। तो इस तरह से एक दूसरे को लेके चलते हैं ताकि जो ट्रीटमेंट अप्रोच पे जाता है या हायर स्टडी के लिए जाता है तो उसके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है कि करना क्या है मुझे इस क्षेत्र में।
जी।
इसीलिए थोड़े थोड़े हर एक पक्ष को हम लोग लेते हैं पढ़ाते समय। इनफैक्ट ग्रेजुएशन में तो हम लोग एथिक्स, मॉरल जो सब्जेक्ट हैं वो सब भी इंक्लूडेड है कि सब तरफ से स्टूडेंट्स को हम तैयार करने का प्रयास करते हैं।
जी। जी, तो अगर बच्चे को 12th के बाद yoga में course करना होता है, तो उन्हें कुछ एग्ज़ाम्स देने होते हैं या फिर ऐसे ही जाकर डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है? इतने सारे कॉलेजेस के बारे में आपने बताया, तो उसका अ, एडमिशन प्रोसीजर क्या होता है?
जैसे कि बीएससी में अगर हम एडमिशन लेते हैं तो ट्वेल्थ पास किसी भी मतलब इससे होना चाहिए, या तो साइंस से हो या आर्ट्स से हो या कॉमर्स के बच्चे आते हैं एडमिशन लेने, और उसमें एक टेस्ट लेते हैं और मार्क्स देखते हैं कि बच्चा जिस सब्जेक्ट से आया है जिसका बैकग्राउंड का रिजल्ट कैसा, मतलब इसमें कुछ कर पाएगा या नहीं, मतलब अपना पूरा एफर्ट लगा पाएगा कि नहीं, वो है।
जी। जी।
और आज के डेट में थोड़ा बहुत योग सभी कोई जानते हैं, कम से कम शरीर हिलाना तो जान ही जाते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली या कुछ टेस्ट लेके बेसिक चीज़ें पूछा जा पूछी जाती हैं और उसी आधार पर उनके एडमिशन होते हैं।
जी। जी। तो अ, जैसे आपने कहा कि शरीर हिलाना जान जाते हैं, थोड़ा बहुत जानते हैं, तो जैसे नॉर्मल लोग हैं जो yoga से नहीं जुड़े हुए हैं ज़्यादा, उन्हें बस इतना ही कुछ मालूम होता है, मगर ये बच्चे जो ये course करते हैं उन्हें थोड़ी और ज़्यादा जानकारी हो जाती है, या फिर जो लोग योग से एसोसिएटेड हैं उन्हें और क्या जानकारी मिलती है?
देखिए, जो बच्चे योग में स्टडी करते हैं, एमएससी या बीएससी कर रहे हैं, वो उनको काफ़ी अच्छा नॉलेज रहता है कि योग सिर्फ आ, मतलब हम बीमारी को ठीक कर रहे हैं या हाथ पांव हिला रहे हैं, ऐसा नहीं है।
जी। जी।
ये बहुत आध्यात्मिक चीज़ है। इससे हम अपने अंदर जो क्वालिटीज़ हैं, जो एक क्वालिटी को डेवलप करते हैं हर एक क्षेत्र में, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो या आध्यात्मिक हो, इस तरह से इस क्वालिटी को डेवलप कर लेते।
जी। जी।
लेकिन जो जनरल पब्लिक करते हैं, जो बहुत नहीं जानते हैं, जैसे कि बहुत से लोग आते हैं कि मुझे हाई ब्लड प्रेशर है और हम ट्रीटमेंट करना चाहते हैं या योग से ठीक होना चाहते हैं, तो फिर जो अच्छे एक्सपर्ट रहते हैं, जो स्टडी किए हुए हैं, जो बीएससी एमएससी किए हुए हैं, उनको पता है कि इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जा सकता है।
जी। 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 जी।
तो वो अलग-अलग योग के जो पक्ष हैं उनको लेके चलते, जैसे आसन, फिर प्राणायाम, फिर meditation, फिर योग निद्रा, फिर थोड़ा क्लींजिंग प्रोसेस है।
जी। जी। जी।
इन सारे चीज़ों को लेके वो अप्लाई करते हैं ताकि वो ठीक हो जाए। जैसे कभी स्ट्रेस कुछ नहीं है, लोग ऐसे चले आते हैं डर से, जैसे इस वक्त कोरोना काल में बीमारी से ज़्यादा लोग डरे हुए थे, तो उस कंडीशन में ये जो yoga थेरापिस्ट थे वो सिर्फ काउंसलिंग करते थे कि सिर्फ उनके डर को कैसे हटाया जाए।
जी। हाँ। हाँ।
इस, इस, इस चीज़ों के लिए हम जैसे जो योग का फिलोसफिकल पार्ट है या जो उसका साइकोलॉजिकल पार्ट है, उसके द्वारा उनका हम लोग ट्रीटमेंट करते थे कि कम से कम डर उनके अंदर से हटे और फिर उस जो प्रॉब्लम है या कैसे इम्यूनिटी को बूस्टअप कर सकते हैं, फिर उस पक्ष को लेके लोग आगे बढ़ते थे।
जी। जी।
ये सारी चीज़ें।
जी, तो जैसे आपने बताया कि आप school of yoga Ranchi university से जुड़ी हुई हैं और भी कई सारे कॉलेजेस हैं जिसमें ये course कराई जाती है, तो क्या कुछ फैसिलिटीज़ मिलती है बच्चों को इस course के दौरान?
एक तो course स्टडी मटेरियल है, सिलेबस बना हुआ उसी अकॉर्डिंगली होते।
जी।
उसके बाद हम लोग फील्ड वर्क भी कराते हैं।
जी।
जैसे बीएससी या एमएससी के बच्चों को कुछ केस स्टडी, एक जैसे एक कैंडिडेट है तो उसको किसी को डायबिटीज़ पे, किसी को अर्थराइटिस पे एक कुछ कलेक्ट करके वो लोग किसी सोसाइटी में जाके या किसी इंस्टीट्यूशन में जाके वो सदस्य को लेते हैं और उसको अब प्रैक्टिस कराते हैं फिफ्टीन डेज़ या मंथ या थ्री मंथ्स, फिर देखते हैं कि क्या उस उनमें इम्प्रूवमेंट हो रहा है।
जी। जी।
तो इस तरह से चीज़ों को हम लोग करते हैं। बाकी टीचर्स हैं वहाँ, प्रोफेसर्स हैं, वो पढ़ाते हैं और सब्जेक्ट को क्लियर करते हैं, समझाते हैं कैसे। इसीलिए तो इतने सारे पक्षों को लिया गया है कि हर एंगल से ह्यूमन पर्सनालिटी को हम कुछ ना कुछ दे सकें और उसको क्योर कर सकें, चाहे वो साइकोलॉजिकल हो या मेंटल हो या फिजिकल प्रॉब्लम्स हो, सभी ढंग से।
डेवलप कर सकें। जी।
तो काफ़ी चीज़ें फील्ड वर्क हैं, कुछ हम लोग अलग से भी कराते हैं। समटाइम्स हम लोग जैसे कुछ ऐसे प्रोग्राम निकालते हैं जिसमें सीनियर सिटीजन्स को बुला के प्रैक्टिस कराते हैं, ऐसे ही एक महीने का।
जी।
तो वो जो उनमें चेंजेस आते हैं, बच्चे उनको देखते हैं, सीखते हैं और फिर अपने स्किल को डेवलप करते हैं इस क्षेत्र में।
जी। जी, तो अगर हम नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 की बात करते हैं तो झार भारत सरकार अब हमें एक से एक के साथ एक और course करने की भी अपॉर्चुनिटी दे रही है। तो ऐसे में योग का अगर course करना होता है तो क्या सर्टिफिकेट डिग्री लेनी चाहिए या फिर एक फुल टाइम course करना चाहिए इसमें?
ये तो जो B S C M S C कर रही है तो रेगुलर course है तो करते हैं।
जी।
उसके अलावा अगर कोई करना चाहते हैं तो आयुष मंत्रालय द्वारा दिया गया Y C B yoga certification board के के द्वारा भी आप सर्टिफिकेट ले सकते हैं और उसके द्वारा आपको जॉब अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी।
जी। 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 जी।
इंडिया या अब्रॉड कहीं भी आप जा सकते हैं और आप योग सिखा सकते हैं और अर्न कर सकते हैं।
जी।
तो उसमें भी दो तरह के, उसके भी दो पार्ट है, एक एजुकेशनल है, दूसरा थेरेपेटिक है।
अच्छा।
तो उसमें भी लेवल्स हैं, वन टू थ्री फोर, फिर इसके वन टू थ्री थेरेपेटिक के तीन लेवल हैं।
जी।
तो उसको लोग पास करते हैं। अगर आप किसी जॉब में हैं या कहीं और व्यस्त हैं, उसके अलावा योग में कुछ करना चाहते हैं, तो ये इसके द्वारा आप सर्टिफिकेट ले सकते हैं और आप अपने जॉब को चेंज करके इस फील्ड में आ सकते हैं।
जी।
तो ये एक अच्छा है और उसमें भी सिलेबस है, इतना आपको पढ़ना ही है, एग्ज़ाम देना है, क्वालिफाई करना है, फिर वो सर्टिफिकेट आपको मिलेगा।
जी।
तो ये एक है अच्छा चीज़ है जो चाहेंगे करना, रेगुलर क्लास नहीं कर सकते, वो इस चीज़ को कर सकते हैं।
डिस्टेंस लर्निंग भी एक ऑप्शन है इसमें।
हाँ, डिस्टेंस लर्निंग भी एक ऑप्शन है, बहुत जगह खुले हुए हैं और लोग करते भी हैं।
जी, तो फिर अगर हम बात करते हैं जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की, तो इस course को करने के बाद बच्चों को क्या सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है?
हाँ।
झारखंड में अगर देखा जाए या फिर भारत के अन्य स्थानों में भी अगर देखा जाए तो उन्हें क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है?
देखिए, जो हायर स्टडी में बच्चे चले जाते हैं, जो पीएचडी करने लगते हैं या कर रहे हैं, वो तो एकेडमिक में चले गए, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हुए या कुछ इस फील्ड में आ गए।
जी। जी। जी।
जो मास्टर डिग्री के बाद निकलते हैं, वो बहुत से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, वो उनको रख लेते हैं एक अच्छा सैलरी दे के, जैसे वहाँ के एम्प्लॉय हैं उनके लिए।
जी। जी।
तो वो एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि लोग इस तरह से करने लगते हैं। बहुत लोग अपना स्टूडियो खोल के बैठते हैं। आप देखिए बड़े बड़े शहरों में लोग खोल के बैठे हैं और अच्छा अर्न भी कर रहे हैं और अपनी एक मतलब एक बिजनेस टाइप से चला रहे हैं।
जी। जी।
वो एक अर्निंग है, साथ में अपना भी ग्रो कर रहे हैं, अपने भी हेल्दी रह रहे हैं, सोसाइटी को हेल्दी कर रहे हैं। फिर जो पेशेंट्स आते हैं, कोई जनरल फिट होने के लिए आते हैं, उनके लिए अलग चार्जेस रखते हैं।
जी।
फिर जो डिजीज़ बेस्ड ट्रीटमेंट यही बच्चे करते हैं तो उनके अलग चार्जेस रहते हैं। तो अर्निंग तो सभी ढंग से। अभी झारखंड में आयुष विभाग के द्वारा एक निकला है, पोस्ट निकलने वाले हैं या आ चुके होंगे या आने वाले हैं कि जितने भी आयुष के सेंटर्स हैं वहाँ पे योग प्रशिक्षक की नियुक्ति का, और उसमें 260 से ज़्यादा मतलब पोस्ट आए हैं, मतलब एक मेल और एक फीमेल सभी सेंटर पे होंगे।
जी, जी। जी। जी।
ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी झारखंड लोग, झारखंड के बच्चों के लिए जो योग से जुड़े हुए या योग जो सीखे हुए या जानते हैं।
जी।
तो या तो आप, बहुत से बच्चे यूनिवर्सिटी के हैं और बहुत से बच्चे हैं जो यूनिवर्सिटी के नहीं हैं, वो वाई सी बी course किए हुए हैं और एक लेवल वन टू थ्री फोर जो भी पास किए हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं और ये गवर्नमेंट जॉब में एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, लोग ज्वाइन कर सकते हैं।
जी, आपने आयुष के बारे में कहा तो हमारे दर्शकों को कुछ बताइए आयुष क्या है?
नहीं, ये आयुष मंत्रालय ये तो पहले भी था, बट बहुत आ, मैं बोलूँ तो बहुत ऑर्गेनाइज ढंग से 2014 में इसको अलग किया गया और इसके तहत जितने भी ये आयुष मंत्रालय के द्वारा जितने भी इस, आ, इस क्षेत्र में आयुष मतलब योग में या आयुर्वेद में, यूनानी में या सिद्धा में या होम्योपैथ में जो हो रहे हैं अभी, इस पे काफ़ी फोकस ये गवर्नमेंट कर रही है और अच्छा अप्रोच भी है और अच्छा हो भी रहा है, लोग अपॉइंट भी कर रहे हैं।
जी। जी।
अभी ही झारखंड में कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि बहुत सारे आयुर्वेद डॉक्टरों का की नियुक्ति हुई है, हमारे सरकार ने किया।
जी। जी।
तो इस इस पद्धतियों को लोग प्रोत्साहित कर रहे हैं गवर्नमेंट के द्वारा। तो आयुष के द्वारा ये सब चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, इसको और भी स्ट्रांग बनाने का प्रयास किया जाता है, इस पक्ष को, चिकित्सा के इस पक्ष को ज़्यादा फोकस किया जा रहा है।
जी। तो इस course को करने के बाद अ, आपने कहा कि आयुर्वेद के डॉक्टर के लिए भी हम अप्लाई कर सकते हैं?
नहीं, योग के बाद नहीं, योग करने से नहीं, योग अगर आयुर्वेद के डॉक्टर होना चाहते हैं तो आपको आयुर्वेद में पढ़ाई करनी पड़ेगी, वो अलग है।
जी, जी। हाँ।
मतलब आयुष का हमने फुल फॉर्म बोला कि आयुष में इतने सारे चीज़ जुड़े हुए हैं, आयुर्वेद है, योग है, तो ए फॉर हाँ आयुर्वेद हो गया, वाई योग हो गया, और फिर यू यूनानी और एस से आप सिद्धा और एच से आपका होम्योपैथी।
अच्छा, अच्छा, अच्छा। जी।
इन सारे पक्ष को लेके गवर्नमेंट चल रही है और उस पर खर्च भी कर रही है और रिजल्ट भी दिख रहा है, लोग सीख भी रहे हैं और आगे काफ़ी इसका अच्छा भविष्य भी है।
जी। जी, मैं आपसे एक ये बात जानना चाहूँगी कि जैसे कुछ बच्चे होते हैं एमबीए कर लेते हैं या फिर किसी और में मास्टर्स डिग्री कर चुके होते हैं, मगर उन्हें फिर समझ आता है कि नहीं मुझे योग में इंटरेस्ट है, मुझे उस तरफ बढ़ना है, तो उनके लिए क्या कुछ ऑप्शंस है? क्या वो भी कर सकते हैं ये course और क्या कुछ अपॉर्चुनिटीज़ उनको मिलती है ये course करने के बाद?
खासकर जो एमबीए करके योग करना चाहते हैं, ऐसे बहुत से स्टूडेंट्स रांची यूनिवर्सिटी में भी हमने पढ़ाया इन बच्चों को।
जी। जी।
ये एक अच्छा आ, सोच है उनकी कि जब आप एमबीए करते हैं तो स्ट्रेस लेवल कितना जाता है एक एम्प्लॉय का उसको पता रहता है उस बच्चों को, और योग के द्वारा हम कैसे उसके स्ट्रेस लेवल को कम कर सकते हैं।
जी। जी।
तो ये सीखने के बाद जो एमए कर लेते हैं, एमबीए करने के बाद योग में एमए कर लेते हैं, एमएससी कर लेते हैं, वो बाहर निकलने के बाद किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़कर या उसके उसका एम्प्लॉय होने के बाद वहाँ के एम्प्लॉय को स्वस्थ रख सकता है। इनफैक्ट जो वहाँ का एम्प्लॉय स्वस्थ रहेगा तो वहाँ का प्रोडक्शन अच्छा होगा, तो वो ग्रो करने में किसी कंपनी को या किसी ऑर्गेनाइजेशन को ये हेल्पफुल होगा।
जी।
तो और हम मुझे लगता है कि आ, हर ऑर्गेनाइजेशन से अब लोग वहाँ के जो सीनियर ऑफिसर्स हैं वो अपने जूनियर्स को भेजते हैं कि 15 डेज़ का या 20 डेज़ का course करके योग का आने के लिए, ताकि वो कैसे अपने आप को रिलैक्स कर सके या अपना पूरा एफर्ट लगा सके।
जी।
क्योंकि एक अच्छा मेंटल मेंटली साउंड होना या फिज़िकली अच्छा हेल्दी होना भी तो बहुत ज़रूरी है किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए।
जी। जी।
तो अपने एम्प्लॉय को भेजते हैं या फिर वो लोग yoga इंस्ट्रक्टर को हायर करते हैं कि आके एक वीक या दस दिन सिखाए और रिलैक्स करे उनके एम्प्लॉय को, ताकि सब अच्छे से अपना पार्ट अपना योगदान दे सके उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए।
जी। जी, जैसे आपने कहा yoga इंस्ट्रक्टर को, तो उनका क्या कुछ रोल होता है, उन्हें क्या कुछ करना होता है?
आ, जो yoga इंस्ट्रक्टर रहते हैं वो जो एम्प्लॉय हैं उसको कराते हैं अभ्यास, प्रैक्टिस, कि हम अगर लंबे समय तक काम करते हैं तो नेचुरली लंबा, अभी जैसे कि कंप्यूटर पर बैठ के लोग ज़्यादा काम करते हैं तो स्पाइनल प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो रहे हैं जो कंप्यूटर पर बैठ के काम कर रहे हैं।
जी। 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 बढ़ गई है, हाँ। हाँ।
तो उस कंडीशन में स्पाइन से रिलेटेड अभ्यास कराते हैं, उनको रिलैक्स कराते हैं। तो इस तरह से अलग अलग जिसका जो जॉब है, जो फील्ड वर्क में है तो फील्ड वर्क का एक अलग प्रॉब्लम्स होगा, इनडाइजेशन होगा, जो शिफ्ट ड्यूटी करते हैं उनका एक अलग प्रॉब्लम होगा, इंसोमनिया बहुत कॉमन उस जगहों पे देखने को मिलता है।
जी। जी, जी।
तो उनके लिए कुछ अलग अप्रोच है योग का कि हम उनको योग निद्रा करा सकते हैं या प्राणायाम meditation करा सकते हैं, रिलैक्स करा सकते हैं, या डाइजेशन उनका अच्छे से होते यौगिक लाइफ स्टाइल में उनको ला सकते हैं। तो अलग अलग ढंग से वो ये जो इंस्ट्रक्टर रहते हैं वो एम्प्लॉय को इंडिविजुअली देखते हैं और ट्रीटमेंट उसका करते हैं।
जी, अगर बात करें प्राइवेट सेक्टर की, तो अगर बच्चे प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं इस course को करने के बाद, तो उनमें क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती है?
अच्छा है, वो लोग रखते हैं और अच्छा पैकेज भी देते हैं।
जी।
और अभी बहुत जगह बाहर तो बहुत सारे लोग रख ही रहे हैं, इनफैक्ट इंडिया में भी तो लोग रख ही रहे हैं yoga इंस्ट्रक्टर को, और वो लोग हर ऑर्गेनाइजेशन में और उस प्रैक्टिस करवाते भी अपने एम्प्लॉय को, टाइम निकाल दिए हाफ एन आवर करके कहीं कहीं पे, जैसा मैंने सुना है और देखा है।
जी।
लोग अप्रोच भी हमें भी करते हैं कि मैम स्ट्रेस पे लेक्चर होना चाहिए, कुछ वर्कशॉप भी होना चाहिए, तो हम लोग भी जाते हैं टेन डेज़ का, फिफ्टीन डेज़ का या थ्री डेज़ का, और कराते हैं और उनको रिलैक्स करते हैं और अच्छा वो फील करते हैं, फिर अपने काम में लग जाते हैं।
जी। जी।
तो ये अच्छा एक पहल है कि मतलब जो विद्या एक बुक तक सीमित था, बहुत कम लोग जानते थे इससे पहले, आज के डेट में सभी को इससे अवगत हैं और इसके जो लाभ हैं उसको ले रहे हैं।
जी। जी, जी।
ये बहुत बड़ी बात है।
जी।
उसका क्रेडिट नो डाउट हमारे इस हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को जाता है, जिन्होंने इस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इसे लेके आया इन्होंने, और इसका बहुत से देश ने समर्थन भी किया।
जी।
इसका मतलब ही है कि बहुत से देशों में इसे लोग जानते हैं, प्रैक्टिस भी करते हैं, इसके इम्पोर्टेंस को समझ रहे हैं, इसीलिए इतना ये तेज़ी से बढ़ते चले जा रहे हैं।
जी। और अगर बात करते हैं कि कुछ बच्चों को ऐसा होता है कि उन्हें फ़ॉरेन जाके जॉब करना पसंद होता है, तो यहाँ से course करने के बाद क्या वो फ़ॉरेन जाकर भी अ, कर सकते हैं जॉब या फिर उनके लिए वहाँ पे भी कुछ अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं?
फॉरेन में बहुत अपॉर्चुनिटी है, इवन हमारे रांची यूनिवर्सिटी के बच्चे सब भी वहाँ जाके जॉब कर रहे हैं।
जी।
और मैं दर्शकों से ये कहना चाहूँगी कि जो योग सिखाने के लिए बाहर जाते हैं, वो ज़्यादातर मैंने देखा वो आसनों पर ज़्यादा फोकस करते हैं।
जी।
मैं कहना चाहूँगी कि हर वर्ग को अगर लेके चलना है तो सिर्फ आसन को ही फोकस नहीं करेंगे, उसमें प्राणायाम भी आएंगे, meditation भी आ, आते हैं, या बहुत से ऐसे रिलैक्सेशन टेक्निक्स हैं जिसके द्वारा बहुत से साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर्स को ख़त्म किया जा सकता है, जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। तो सभी पक्ष को, या षटक्रियाज हैं या डाइट्स हैं, यौगिक डाइट हम लोग बोलते हैं, कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, हर व्यक्ति को किस ढंग का डाइट लेना चाहिए, सारे चीज़ योग में है।
जी।
अगर सभी पक्ष को अगर आप लेके चलेंगे तो डेफिनेटली बहुत अच्छा लोगों को मिलेगा रिजल्ट वहाँ भी, और आप भी प्रॉस्पर करेंगे बाहर जाने के बाद।
जी। और अगर एज की बात की जाए तो बहुत बार ऐसा होता है कि अ, उम, बुज़ुर्ग लोगों को भी अ, कुछ समय बाद पता चलता है कि मुझे योग की तरफ और भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो क्या वो लोग भी आकर ये course कर सकते हैं?
हाँ, बहुत जगह सर्टिफिकेट course रहते हैं फोर मंथ्स या सिक्स मंथ के, तो उस कन उसमें एडमिशन ले सकते हैं और थोड़ा सा आप प्रैक्टिकल तो रहते ही हैं हर course में योग में, लेकिन आप कुछ थ्योरेटिकल पार्ट भी जानेंगे तो आपको इंटरेस्ट डेवलप होगा।
जी, जी। जी।
जैसे कि बहुत से गृहिणी हैं जो मतलब कुछ जानना चाहते हैं, योग में इंटरेस्ट शो करते हैं, तो उनको हम लोग बोलते हैं सर्टिफिकेट course आप कहीं से कर लो।
जी। जी।
तो उससे क्या हुआ कि आपको प्रैक्टिस कर रहे हो और जब जान रहे हो कि इसका क्या फ़ायदा हो सकता है, तो इंटरेस्ट से लोग उत्साह के साथ फिर प्रैक्टिस करते हैं। नहीं तो कुछ समय के बाद छोड़ देते हैं कि मैं बोर हो रहा हूँ या इस तरह से।
जी।
लेकिन जब पढ़ के या समझ के किसी चीज़ को करते हैं तो एक अलग ही आनंद सभी को मिलता है।
जी। और अगर बात करते हैं मेथड, कोई कुछ एरियाज़ होते हैं, कोई प्रोसीजर होता है जिस तरीके से लोगों को योग प्रैक्टिस करवाना चाहिए, तो क्या वो प्रोसेस होता है जिसे प्रैक्टिस करवाना चाहिए लोगों को?
आ, कुछ नहीं है उसमें, जैसे आ, हर एज ग्रुप के लिए अलग-अलग चीज़ें हैं और जो जैसे कोई कोई डिजीज़ है किसी को, उनके लिए अलग-अलग चीज़ों को लिया जाता है।
जी। जी। जी।
बट बेसिकली जो है वो जैसे आसन, कुछ आसन में भी बहुत से आसन हैं, कुछ सेलेक्टिव आसन जो उनके लिए सूटेबल होगा वही लोग कराते हैं।
हुँ। जी, जी।
कुछ प्राणायाम है जो उस पर्सनालिटी के लिए सूटेबल होगा वही कराते हैं।
जी।
कुछ meditation है जो उनके लिए सूटेबल होगा वही कराते हैं।
जी।
कुछ डाइट चार्ट है जो उनको फ़ायदा करेगा उनके पर्सनालिटी के लिए वही बना के देते हैं। इस तरह से बहुत सारे वेरिएशंस हैं उसमें। मतलब सिर्फ हम हाथ पाँव को ही हिला के नहीं ठीक हो सकते हैं, और अगर होते भी हैं तो वो टेम्प्रोरी है।
नहीं होता है, हाँ। हाँ।
परमानेंट के लिए आप योग के हर पक्ष को लेके आपको चलना होगा। कंप्लीट योग, उसमें हर चीज़ आ जाते हैं। आपके सोचने का तरीका, आपके चिंतन मनन का ढंग, आप कैसे सर्कल बनाते हैं, कैसे रहते हैं, आपकी दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, ये सारों ची, सारे चीज़ों का समावेश उसमें रहता है।
जी, अगर कुछ बच्चे हैं जो योग के दिशा में जाना चाहते हैं, ये course करना चाहते हैं, तो आप उन्हें क्या कुछ कहना चाहेंगे? उन्हें कैसे प्रोत्साहित करना चाहेंगे?
अ, मैं ऐसे प्रोत्साहित करूँगी कि स्टार्टिंग में जो बच्चे आते हैं एक सेमेस्टर तक तो बहुत दुखी होते हैं कि उनको उनको लगता है कि मैं सिर्फ हाथ पांव हिलाना, आसन करना और शीर्षासन कर लिए वही योग है।
जी।
जब उनको पता चलता है कि इतने सारे चीज़ें हैं पढ़ने के लिए तो दुखी हो जाते हैं। लेकिन मैं उनको कहूँगी कि ये बहुत अच्छा चीज़ है जब आपको ऐसा कोई पक्ष नहीं है जिसको आप नहीं जानते हैं। जब आप course में एडमिशन लेते हैं, आप बहुत चीज़ों को समझते हैं, जानते हैं, पढ़ते हैं और गहन अध्ययन करते हैं कि ये जो इसका जो ओरिजिन है और कैसे इसका इसको निकाला गया।
जी।
हमारे ग्रंथों में जो योग वेत्ताओं थे, वेत्ताओं ने बोला, वो कैसे इसको एक एक चीज़ों को एक्सप्लेन किया और कितनी गहरी विद्या है, इसकी जानकारी जब उन्हें मिलती मिलती है तो लोग फिर इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं और फिर सच में योगमय हो जाते हैं।
जी।
निकलते course कंप्लीट होते होते उनमें बहुत परिवर्तन हम लोगों को देखने को मिलता है कि बहुत चेंजेस आते हैं उनमें।
जी, तो इसमें थ्योरी प्रैक्टिकल के साथ-साथ थ्योरी भी पढ़ाई जाती है।
हाँ हाँ बहुत सा मतलब अगर एमएससी में चार पेपर हैं जिसमें एक प्रैक्टिकल है तीन थ्योरी है।
जी। अच्छा।
उसी तरह से बीएससी में एक एक सेमेस्टर में आठ नौ सिक्स सेवन पेपर्स तो हैं ही मिनिमम जिसमें दो तीन थ्योरी है और बाकी सब प्रैक्टिकल है तो अलग अलग ढंग से course को डिज़ाइन किया गया।
जी। जी, और अगर सैलरी एक्सपेक्टेशन की बात की जाए तो बच्चों को क्या सैलरी स्टार्टिंग में क्या सैलरी एक्सपेक्ट करना चाहिए?
ये डिपेंड करता है कि हमारा बच्चा कितना स्किल डेवलप किया है।
जी।
अगर आप लोगों को सही ठीक कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली सामने वाले आपको अच्छा देंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय अपना कुछ खोल के बैठे हो तो।
एम्प्लॉयड है। हुँ, जी।
और अगर किसी गवर्नमेंट से जुड़े हुए उसमें जॉब है आपका, सरकारी नौकरी में है आप, तो जो गवर्नमेंट का पे स्केल है उसी के अकॉर्डिंगली आपको मिलेगा। जो बाकी प्रोफेसर को मिलता है वो बाकी योग से जुड़े हुए असिस्टेंट प्रोफेसर हैं या एसोसिएट हैं उनको मिलता है।
जी। आप हमारे साथ जुड़ी, इतना अच्छा डिस्कशन रहा, हमें बहुत अच्छा लगा योग के बारे में हमें बहुत सारी जानकारी मिली। हम आशा करते हैं कि हमारे दर्शकों को भी बहुत विस्तार से समझ आया होगा कि योग में किस दिशा में जाना है और क्या कुछ अपॉर्चुनिटीज़ हैं इसमें। हम फिर मिलेंगे आपसे एक नए course के साथ, एक नई दिशा के साथ। नमस्कार।
नमस्कार सभी को।